आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा मॉर्निंग रूटीन ब्रेक्फिस्ट और लंच का रूटीन और सुबह की अब पानी वगेरा पी कर दबाई लेने के बाद सबसे पहला काम होता है चाय चढ़ाने का तो मैं चाय चढ़ा रही हूँ और वेदर आज का अच्छा है धूप निकली हुई है लेकिन तूफान है आज बहुत पाहर आप देख सकते हैं विंडो से के बहुत जादा तेज हवा है रात मैंने दही जमा कर रखी थी और अच्छे से जम चुकी है तो दही को मैं डारेक्ट रख दूँगी फ्रिज में और जो योगर्ट म कर लेती हूं खाने पीने की लेकिन आज वो साथ उटी है तो थोड़ा सा डीले चल रहा है और फिल्हाल मैं उनके ब्रेक्फस्ट की तैयारी कर रही हूं तो नॉर्मल बटर ब्रेट जो है वो खा कर जाती है ज्यादा कुछ नहीं खाते हैं बच्चे मोस्ली सुभा को किसी क बच्चे अगर खा लेते हों तो बहुत अच्छी बात है लेकिन मैंने जो दो चार अपने क्लोस देखे हैं तो सुभा के टाइम बच्चे बलकुल नहीं खा कर जाते हैं तो वो थोड़ा सा दूद पी लेती है एका स्लाइस जो है वो ब्रेट का खा लेती है या सीरियल्स ख खाएं तो उसकी बटर बेड में यहां पर बना रही हूं और आज को रूटीन जो है हमारा वो थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि हस्बंड पहले बेटी को छोड़कर और फिर घर वापिस आते हैं पिर तयार होकर जाते हैं तो मुझे थोड़ा सा हैंड-on time मिल जाता है खा टेस्ट के अकॉर्डिंग फल्दी डाली है वन फोर्थ टी स्पून वन फोर्थ टी स्पून ही मैंने इसमे रेड चिली पाउडर डाला है और अजवायन ली है एक चमच वह मैंने हाथों से क्रश करके डाल दी है साधी यहां पर है यह कसूरी मेथी जो मैंने हैंड-फुल और इसको मैंने बलकुल बारी क्रश करके डाल दिया है और बहुत ही सिंपल से यह परांठे बन के तयार होते हैं और बहुत ही अच्छा इनका टेस्ट आता है जो कसूरी मेथी होती है इसका जो फलेवर है वो बहुत जादा एन्हेंस कर देता है टेस्ट को और थोड़ी सी ह बहुत लाइक लांग लास्टिंग है यह समयल अगर आ फ्रेश मेथी लें तो जब तक अच्छे से पूरा बंच ना डाले तो टेस्ट नहीं आता है लेकिन अगर ड्राइट फैनिवरीक हो आपके पास तो उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत अच्छे लग कि आते में कभी मैं कोई ओयल नहीं डालती हूँ तो बस थोड़ा थोड़ा पानी लेकर आप यहां पर आता गूत लें सॉफ्ट सा कोई बहुत ज़्यादा टाइट करने की जरूरत नहीं है बस आप नॉर्मल सा जो आता है वो यहां पर गूत लें और मैंने यह तयार कर दि है और इसके साथ ही मैंने ली है यहां पर अरहर की डाल तूर की डाल भी जिसको बोला जाता है तो सारी डाले जो है वो मैंने एक एक चमचा ली है यहां पर एक एक लैडल और इनको अब मैं वाश करके भिगो के रख दूँगी अच्छे से ताकि जब मैं बनाओं डाल वग चुकी हैं और फिलाल टीवी टाइम उनका चल रहा है कभी स्कूल जाने से पहले टीवी नहीं देखती हैं लेकिन क्योंकि आज जल्दी उठ गई हैं उनका काम जल्दी जल्दी हो रहा है तो आज उनके पास थोड़ा सा टाइम था तो इसलिए बैठ कर वो टीवी देख रही ह और हम यहाँ पर चाए पी रहे हैं और हमारी हालत देख सकते हैं आपके सुभा को उटके कैसे रहते हैं सीरियसली सुभा की नीन बहुत प्यारी होती है सुभा को उटने का बिलकुल भी मन नहीं करता है लेकिन अगर पांच मिनट भी लेट हो जाए तो सब कुछ इतना में नहीं आता तो वो पांच मिनट की एक्स्ट्रा नीद भी आपको बहुत जादा परिशान कर देती है तो जोड तो पड़ता है दुख होता है उटते हुए सुभा को लेकिन ठीक है फिर जब काम ने बढ़ जाता है तो सुकून भी उतना ही मिलता है और उधर किसी का फोन आगिया है इंडिया से तो मैडम लेकर आई है फोन उधर रखा हुआ था और उसको समझ नहीं आया कि किस का फोन है तो वही बता रही है यहाँ पर और अब स्कूल के लिए मैडम हमारी तयार हो चुकी है और उसका पराथा मैंने बना दिया था वो में शूट करना भूल के थी क्योंकि फिर तयार करना होता है तो बहुत जल्दी जल्दी रहती है तो इसलिए मैंने शूट नहीं किया लेकिन आगे आगे आपको दिखा दू और बस अब यह दोनों निकल जाएंगे फिर हजबन वापस आएंगे और फिर अपना जो है वो ब्रेक्विस्ट वगयरा करेंगे और तयार होकर तब निकलेंगे और अब बाई बाई फिर मैं रह जाओंगी अकेली वैसे बाकी बहुत सारा काम है तो कहा टाइम चला जाता ह पता ही नहीं चलता है और अब बस सीधा किचिन में वाकी का सारा काम निपटाने के लिए और वैदर देखी सकते हैं आपके कितना जादा बेकार वैदर हो चुका है I think 60 mile per hour था उस दिन और इधर मैंने डाल की तयारी शुरू कर दी है प्रेशे कूकर चड़ाया है थोड़ा क्यूमिन सीध्स और साथ ही मैंने यहां पर अनियन शामल कर दी है मैंने एक बड़ी अनियन दी थी जिसको मैंने मैनुल चॉपर में फाइनली चॉप कर लिया था और जैसे ही अनियन हलकी सी आपकी ब्राउन हो बस केरमेलाइस सी ही लगे तो दो गार्लिक की मैंने बर्ट्स बाद में डालती हूं नहीं तो फिर जले हुए लैसन की जो महक होती है जो टेस्ट होता है वो अच्छा नहीं लगता है तो प्याज के बाद ही मैं हमेशा लैसन डालती हूं साथी यहां पर मैंने धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर एड़ कर दिया है और यह मैंने चार- खुश्क ना हो जाए और जब आपका टमाटो अच्छे से ड्राई हो जाए तब आप इसमें कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल दें या नॉर्मल रेड चिली पाउडर डाल लें ये तीखी नहीं होती है और कलर बहुत अच्छा आता है इससे साथी जो डाले हैं मैंने जाए तिक होती है ना ही बहुत जाए थिन होती है बहुत परफेक्ट बनती है इसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिक आप इसमें सॉल्ट एड कर दे मैंने वन टी स्पून फुल डाला है इसमें और इतना बहुत हो गए इस डाल के लिए और अब मैं प्रेशर कुकर की लिड लगा दूगी और एक विसलाने तक इसको पकाऊँगी और उसके बाद में इसको सिम्प बे कर दूँगी। इधर मैने पहंच जड़ा दिया है और अब मैं करूँगी यहां पर सबजी की तैयारी तो कढ़ाई ली है और इसमें माने ओए औल डाला है और ओल मैंने थोड़ा स्लाइस करके रखी हुई थी, वो मैंने इसमें शामिल कर दी हैं, और इनको बस आप हलका सा गोल्डन ब्राउन कर लें, जो टिप्स हैं, वो हलकी सी ब्राउन होने लगें, बहुत ज़्यादा आप इनको ब्राउन ना करें, अधर फिर टेस्ट जो है, वो डिफरन हो जाता है, उदर छोटे प्रश्य कूकर में, मैंने राईस चढ़ा दी हैं, और प्रश्य कूकर में कैसे राईस बनते हैं, वो आप लोगों को अल्रेडी पता है, मैंने पहले कई बार शेयर किया है, मैं लिंक टाल दूँगी डेस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप चेक कर सकते हैं, जैसे ही अनियन आपकी हल्की सीबुने तब आपस में धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर डाल दें और कपल अफ सेकंड्स के लिए इसको सौटे कर लें इसके बात जो टमाटर थे पीसे हुए रखे थे वह मैंने इसमे शामिल कर दीओके और इन टमाटर के साथ मैंने हरी मिर्च और अद्रख भी पीछा था जो शायद मैं डाल के टाइम पर बताना भूल गई थी तो इसमें अद्रंख, हरी मिर्च और टमाटर जो है वो सारी लेगन प्याज किसतर में काता है किस तरह से टमाटर डाला है यह सारी चीजें बहुत बड़ा डिफरेंस मेब करती है JEFF तो इसमें जैसे मैंने प्याज लंबी-लंबी काटी है, तो इस सबजी में ऐसे ही टेस्ट आता है, अगर आप बारी काटेंगे तो वो टेस्ट नहीं आएगा, तो हर सबजी को बनाने का एक अलग तरीका है, मसाले सारे वहीं हैं, लेकिन बस बनाने का तरीका अलग है, इसके आपके बार यहां पर मैंने डाल दिया है कठल और यह फ्रोजन कठल है मैंने रात को निकाल कर रख दिया था चली में तो यह अच्छे से था हो गया था तो यह हाफ कुक डाता है इसमें पानी वग्हेरा कुछ भी डालने की जरूरत नहीं होती है अगर आप फ्रेश यूज कर और इसको मीडियम हीट पर कवर करके रख दे साथ ही मेरे जो चावल है उसमें विसल आ चुकी है और वो तयार हो चुके हैं तो मैंने गैस जो है वो बंद कर दी है उधर डाल जो है मेरी वो सिंपर पक रही थी एक विसल के बाद और मैंने दो चार मिनित उसको सिंपर रखा है उसके बाद हाई हीट पर करके मैं उसको एक विसल लगवा दूँगी और उसके बाद बस मैं इसको बंद कर दूँगी तो दाल का प्रेशर डाउन हो जाएगा दाल और चावल मेरे दोनों तैयार है यहाँ पर अब हम सबजी को भी एक बार चेक कर लेते हैं और बस आप इसको बीच बीच में चलाते रहें कहीं ऐसा नहों के जल ही जाए और जो कठल है आप उसको काट के देख लें और बहुत ज़ादא नहीं गलता है यह थोड़ा करंची सा ही रहता है और बहुत अच्छा लगता है तो मैंने पराठे जो हैं वो बनाने शुरू कर दिये हैं और पेड़े जो हैं मैंने सब के पहले से ही बना कर रख लिये थे और मैं गोली पराठे बना रही हूं बस हलका सा ओयल मैंने बीच में लगाया है और सारे किनारे उठा कर मैंने इसको दबा कर और फिर इसको मैंने बेलना शुरू कर दिया है तो बहले ही मैं अच्छे से एक्सप्लेइन ना कर पाऊ यहाँ पर लेकिन इस क्लिप को आप थोड़ा सा आगे पीछे करके देख लें तो आपको पता लगेगा कि मैंने किस तरह से पराथा जो है यहाँ पर उसका पेड़ा बनाया है और इससे पराथे जो इसको ज्यादा खाने पीने की चीज़ें पसंद नहीं आती है तो यह परांथा वो खा लेती है उसको रोल बनाकर देकी हूं साथ में सालट दे देती हूं योगर्ट रहती है तो आझजी लिवो खा लेती है और घार आम से जब उसका लंच भॉक्स फिनिश होकर आता है तो तो बस इसी बैटन पे मैं अपने सारे परांथे जो हैं वो बना कर तयार कर लूँगी और इधर सबजी जो है मेरी वो बिलकुल कुक हो चुकी है उसमें मैंने थोड़ा सा गर्रम मसाला यहां पर एड़ कर दिया है और इसके बाद बस अब मैं हीट को बंद कर दूँगी और सबजी मेरी जो है वो बिलकुल तयार है और शायद यहां शूट करने में थोड़ा सा है लेकिन मैंने यहां पर गैस जो है वो बंद कर दी है सबजी के लिए दाल भी यहाँ पर तयार हो चुकी है प्रेशर डाउन हो गया है इसमें अब मैं डाल दूँगी गरम मसाला थोड़ा सा और थोड़ा सा ही डालें दाल में गरम मसाला उसी से टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा आता है और दाल हमारी बिल्कुल अच्छे से तयार है बिल्कुल परफेक्ट इसकी कंसिस्टेंसी बनी है और राइस जो है मेरा बिल्कुल खिला-खिला राइस में बिल्कुल तयार है अभी गरम है तो इसको मैं अभी ऐसे ही जोड़ दूगी ताकि इसके जो grains हैं वो separate हो जाएं अच्छे से और ये है हमारा आज का breakfast मेथी के पराथे कसूरी मेथी के पराथे और साथ में कठल की सबजी और इतने साल बाद कठल की सबजी मैंने खाई थी उस दिन शायद मैं पूरा दिन हर दो घंटे बाद कठल की वजह से मुझे भूक लगने लगी थी हर दो घंटे के बाद मैं एक पराथा निकाल दे थी और कठल के साथ खा रही थी तो बहुत बहुत टेस्टी बना था इतने दिन बाद कोई अगर चीज मिले आपको जो आपकी फेवरेट हो तो फिर कहने ही क्या फिर उस दिन तो सारे खाने पीने डाइट शाइट की बैन बच गई थी मैं हर दो घंटे बाद चोता वो पराठा और कठल खा रही थी उस दिन तो अभी करती हूँ मैं इंजॉय अपना ब्रेकफिस्ट उसके बाद करेंगे बागी घर का काम सारी साफ सफा इतने सारे बरतन, so many things और उदर देखिए कितना सारा समान जो है अपना ब्रेकफिस्ट और इधर मैं अपना ब्रेकफिस्ट इंजॉय कर रही हूँ और सारा काम मेरा almost निबट चुका है अब नहाद होकर मैं आई हूं रूम में और मेरा थोड़ा सा जो सुबह का स्किन केर होता है नहने के बाद का वो मैं करूंगी और ज्यादा कुछ नहीं आप लोगों ने पहले भी देखा है सिर्फ सिंपली मॉशराइज करती हूं अपने फेस को और आई ब्रो पैंसिल, लिप्स्टिक, सिंदूर आई रोल ओन ये सारी चीज़े जो होती है वो मैं लगाती हूं तो वही नॉर्मल सिंपल सा जो मेरा स्किन केर रूटीन है तो ये पांच मिनिट सुभा के मैं जरूर देती हूं और मैं मोस्ली अपनी सारे विडियो में आप लोगों से बोलती हूं कि अपने लिए टाइम जरूर निकाले दुन्या में हर इनसान के पास 24 गंटे ही हैं एक दिन में और ये बात मुझे मेरे एक टीचर ने कही थी और उस दिन से वो बात मेरे दिमाग में है कि सब को सिर्फ 24 गंटे मिलते हैं ये हमारे ऊपर है कि हम उन 24 गंटों को किस तरह से यूटिलाइज करें इसके लिए और ये कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, you can easily do it और इसके साथ जब आप ये सारे काम करेंगे तो आपको बहुत खुशी होगी और आपको सारा काम बहुत easily हो जाएगा, बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होगी यहाँ पर स्किन केर मेरा हो चुका है और बहुत से लोग पूछते हैं कि मैं बन कैसे बनाती हूँ तो मैं 3-4 तरह के बन बनाती हूँ, आज मैं बिल्कुल बेसिक वाला जो सिंपल है वो आप लोगों को दिखा रही हूँ जो आप इसमें लास्ट वाला जो लपेटा देंगे, जो टाइट वाला होता है उसमें आपको अपनी पूरी पोनी को थू नहीं निकालना है आपको इस तरह से बाल उपर छोड़ देने हैं और ये नीचे आपकी छोटी सी पूछ बच जाएगी इन बालों को आप उस जो आपने ऊपर एक बन सा बनाया है उसके नीचे फोल्ड करें और यहाँ पर आप इस तरह से क्लचर लगा लें तो आपका बड़ा ही सिंपल सा जो बन है वो तयार हो जाता है बहुत इसी है ठीक से समझना आया और जिस तरह से मैंने बताया तो क्लिप को थोड़ा आगे पीछे करके देखें बहुत इसी है तो बन मेरा तयार है और मेरी जो ये fringes है वो कभी-कभी मुझे अच्छी लगती है खुली हुई और कभी-कभी मुझे नहीं अच्छी लगती है तो बस इनको जो है वो मैं थोड़ा सा लपेटा देकर इनको सैट कर रही हूँ और यहाँ पर बस मैं एक bobby pin जो है वो लगा लूँगी तो आगे से बड़ा अच्छा ब्रेडिट सा एक design बन जाता है कभी ये भी share करूँगी फ्रंट से तो एक तरफ से ही camera दिखा सकती थी तो दोनों तरफ से मैंने इस तरह से bobby pin लगा लिए है तो बन जो है आप देखी सकते हैं कि कितना easy है ये बनाना और अब मैं आ गई हूँ नीचे अपना बाकी का काम करने के लिए सबसे पहले बगवान के आगे हाँ जोड लोंगी उन से आशरवाद लोंगी सुभै की दिया बाती जो हो husband ही करके जाते हैं मुझे करने की जरूरत नहीं होती है तो बस मैं नहाद होकर हाँ जोड लेती हूँ और इसके बाद अब मैं अपना काम जो है वो करना शुरू करूंगी कुछ office का काम रहता है और आप लोगों के comments के reply आज कल सच में बहुत delay ही हो जाता है comments का reply करना क्योंकि financial year end चल रहा है तो office का बहुत सारा काम रहता है वो सारा निप्टाना होता है घर का भी रहता है अद्वी के भी अब ये term उसकी खतम होने वाली थी तो उसके साथ भी उसके project बनाना तो काफी busy busy schedule जो है वो था तो इसलिए comments की reply थोड़े से delay हो रहे हैं लेकिन मैं reply फिर भी करते रहती हूँ जब भी time मलता है तो यही थी बस मेरी आज की वीडियो और I hope आप लोगों को पसंद आई होगी if you like it please give a thumbs up share करें comment करें और subscribe करना बलकुल न भूले फिर से मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ आपके अपने deep solid one channel पर thank you so much for watching lots of love to you all take care bye bye